हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज हम lauki ka raita बनाने जा रहे हैं जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये हमारे यहाँ का सबसे फेमस डिश डिश है। अगर आप बिहार झारखंड में अगर रायता सभी लोग इसे बहुत पसंद करते हैं, ये बहुत ही फेमस डिश है यहाँ का। तो ये हमने लौकी को छील करके और इसे हमने देखिए थोड़ा सा मोटा मोटा ही हमने काटा है, बहुत ही बारीक हमने इसे नहीं काटा है। तो ये जो हमारी लौकी है इसे हमने छील करके साफ़ कर लिया है अच्छे से और काट करके हमने रेडी कर लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये हमने एक गिलास पानी डाल दिया इसमें और हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो ये हमने नमक भी डाल दिया। तो इसमें हम बस थोड़ा ही नमक डालेंगे, इसलिए कि नमक हम फिर दही में भी ऐड करेंगे। तो ये हमने नमक डाल दिया। अब हम इसे उबलने के लिए गैस पे चढ़ाते हैं। तो इसे हमने गैस पर बैठा दिया है और गैस का हमने फ्लेम को फुल रखा है। और इसे बस हम ज़्यादा इसे हम उबाल नहीं आने देंगे, हमको इसे पूरा पकाना नहीं है, इसे बस हल्का सा हमें इसे पकाना है। इसे हम दबा करके देखेंगे, अगर ये हल्का सा दबेगा तो मतलब ये हमारा रेडी हो जाएगा। तो इसे हमको लगता है कि मुश्किल से तीन से चार मिनट में ये रेडी हो जाएगा। तो आप देख लीजिएगा कि आपका कितने देर में होता है। तो हमने ये लौकी जो है ये हमारा सात सौ ग्राम लौकी था। तो गाइस ये हमारा मीडियम फ्लेम पे हमने इसे पूरे पाँच मिनट तक पका लिया है। और ये देखिए हमारा ये पक करके बिल्कुल रेडी हो गया है। तो ये जो है ना वो पूरी तरह से मैश नहीं होना चाहिए। देखिए बस इस तरह से हम इसको चेक कर लेंगे आराम से। ये ये देखिए बहुत ही अच्छे से टूट रहा है। तो ये हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसे गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे। तो जब हमारा ये ठंडा हो जाएगा तो इसको हाथों की सहायता से या फिर कपड़ा में डाल करके इसे अच्छे से पानी को निचोड़ लेंगे। तो इसे पहले हम ठंडा होने देते हैं। तो गाइस ये हमारा जो लौकी है बिल्कुल ठंडा हो गया है और इसे हमने पानी बिल्कुल निचोड़ लिया है। तो इसे हमने हाथों की सहायता से हमने पानी निचोड़ दिया है। देखिए एकदम ये हमारा एकदम सूखा ड्राई हो गया है। तो इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो गाइस मसाला में हम डालेंगे, ये हमारा काश्मीरी मिर्च है, ये तीखा बिल्कुल नहीं होता है लेकिन इसे कलर बहुत सुंदर आता है। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो इसके जगह पे आप एक हरी मिर्च डाल सकते हैं, ग्रीन चिल्ली। लेकिन हम ग्रीन चिल्ली काट करके डालेंगे, इस वजह से हम इसे काश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। तो ये देखिए ये हमने कुछ कलियां लहसुन की ली हैं जिसे हमने छील लिया है और एक चम्मच ये हमारा मस्टर्ड सीड है यानी कि सरसों। तो सरसों हमने ब्लैक वाला लिया है, आप चाहें तो येलो वाला भी ले सकते हैं। तो हमारे पास ये ब्लैक वाला ही था। तो मसाले में भी हम ये यही डालेंगे, इसमें हल्दी बिल्कुल नहीं जाएगा। तो हम इसे अब बारीक सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं।
तो इसमें हम अब ये हमारा जो मसाला है, जो हमने सरसों और लहसुन और मिर्ची जो पीस के रखा था, इसमें हम मिक्स करेंगे। तो इसमें हमने आ, मसाला मिक्स किया और ये हम एक मेरा हरी मिर्च है, इसे भी हम इसमें मिक्स करेंगे। और ये हमारा धनिया की पत्ती भी है, उसे भी हम मिक्स कर देंगे। और ये दही, तो दही हम एक बार में पूरा नहीं डालेंगे, जितना हमारा दही एक बार लेगा उतना ही हम डालेंगे। तो पहले आधा डालते हैं, उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक थोड़ा सा हम ध्यान से डालेंगे, इसलिए कि हमने लौकी को उबालते वक्त भी नमक डाला था, तो अभी हम थोड़ा सा डालेंगे। तो ये छोटा चम्मच से आधा चम्मच ही हमारा नमक हुआ। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। गाइस अगर आप चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा आप हल्दी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन ये जो कश्मीरी लाल मिर्च जो हमने डाला है रेड चिल्ली, उसके वजह से ये कलर आ जाएगा और दही हमारा थोड़ा सा और जाएगा। तो ये देखिए, ये हमारा चार चम्मच दही था। ये खाने में ना बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे बस आप बना करके रख दीजिए और इसे आप दो तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं। ठंडी के दिन में तो आप पूरे सप्ताह इसे स्टोर करके रख लीजिए और फ्रिज में रख करके आप इसे खा सकते हैं, लेकिन गर्मियों के दिन में आप दो दिन इसे आराम से खा सकते हैं। और ऐसे भी हम अभी बना रहे हैं, खाने के दो घंटा पहले इसे आप बना करके रेडी कर लीजिए और उसके बाद खाने, जब आप खाना खा रही हैं तो उस वक्त इसे आप ले करके खा सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा लौकी है ना वो आपस में सभी मसालों के साथ मिक्स हो जाए। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन बस ध्यान इतना देना है कि इसे हम खाने के दो तीन घंटा पहले रेडी करेंगे ताकि जो हमारा मसाला है ना वो मसाला, नमक और मिर्च सब का टेस्ट आपस में मिक्स हो जाए। तो उसके बाद आप एक बार इसे बनाकर खा लीजिएगा ना, तो इसे आप खाने के साथ इसे आप रेगुलर खाइएगा, इतना ये टेस्टी होता है। और बनाने में भी बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं है बनाना, बहुत ही आसानी से बन जाता है, कोई मसाला भी नहीं लगता है इसमें ज़्यादा। तो ये देखिए हमारा बन करके रेडी हो गया है, ये हमारा बन करके रायता रेडी हो गया। तो आप इसे ज़रूरत के हिसाब से इसमें दही अगर चाहें तो और मिक्स कर सकते हैं, लेकिन ये जब अभी मिक्स होगा ना तो जो दही का जो पानी है वो भी छोड़ेगा और जो लौकी में हमारा पानी होता है वो भी हल्का हल्का सभी आपस में मिक्स होंगे तो ये और गीला हो जाएगा। इस वजह से हमने इतना ही डाला है, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम फिर दोबारा डाल सकते हैं। तो ये हमारा जो lauki ka raita है वो बन करके रेडी हो गया है गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.